Hello friends, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि हम कोलम के अंदर ये आप देख सकते हैं कोलम का एक सेक्षन आपको दिखाया गया है कोलम के अंदर हम टाइस का क्यों यूज करते हैं? बहुत general question है, अधिकतर इंटर्व्यूस में ये question पूछ लिया जाता है तो इस वीडियो के बाद आपको clear हो जाएगा कि टाइस को हम लोग कॉलम में क्यों यूज करते हैं दोस्तों काफी students टाइस और stir up में confused होते हैं तो इसके लिए हमने separate वीडियो बनाया था जिसमें की टाइस और stir up दोनों के बीच में difference clear कर रहा है साथ में ये भी बता रहा है कि आपको किस तरह से stir up beam के अंदर apply करना होता है यहाँ पर short में मैं बता देता हूँ कि टाइस का use हम लोग कॉलम में करते हैं वहीं stir up का use हम लोग beam के अंदर करते हैं यह basic बात थी जो कि आपको पता होना चाहिए अब सवाल आता है कि आखिर में क्यों हम लोग टाइक का use कर रहे हैं कॉलम के अंदर ठीक है तोस्तो पहली बात में यहाँ पर बताता हूँ जो main reason है टाइस को use करने का कॉलम के अंदर वो है क्या कि जो vertical reinforcement है देखीगा यह कॉलम है इसके अंदर यह जो reinforcement आप देख पा रहे हैं यह जिस पे मेरा करजर मूग कर रहा है यह जो reinforcement है इनको हम बोलते हैं longitudinal reinforcement या फिर vertical reinforcement चीक है और वहीं आप देख सकते हैं यह यहाँ पर जो आपका लगा हुआ है इसको हम बोलते हैं क्या tie clear है या steel tie तो दोस्तो जो main काम है किसका ties का या जो best reason है या most probable reason है ties प्रोवाइट कराने का कॉलम के अंदर वो यह है कि ties की मदद से हम जो vertical reinforcement है या फिर longitudinal reinforcement है इनको एक proper fixed position में रख सके during casting या placing of concrete ठीक है मतलब कि जो हमारे ties रहेंगे ties का major role है कि यह जो vertical reinforcement है या फिर longitudinal reinforcement है उनको अपनी proper position में रखे fixed position में रखे वो उनकी जो alignment है change ना हो जाए कब हम जब यहां पर क्या करते है casting करते हैं कॉलम की या फिर जब concrete को pour करते हैं इसके अंदर तब ठीक है तो यह बात आपको पता होनी चाहिए ठीक है second जो main reason है दोस्तों वो मैं आपको अगर बताओं किसका ties का second reason है यह यह तो मैं आपको clear कर चुका हूँ कि hold क्या करता है longitudinal bar को proper position में रखने के लिए हम लोग इसका use करते हैं जो second और important reason है वो क्या है कि to prevent the highly stressed slender longitudinal bars from buckling outward मतलब कि मैं आकर figure में आपको बताओं तो यह बोला गिया है कि जो दूसरा काम है steel tie का या ties का वो यह है कि यह जो longitudinal bar से क्या बोला यह जो longitudinal bar से इनको buckle होने से रोकना क्या बोला buckling क्या होती है आपको मालूम होगी कि जब कोई member यह कोई member है इसके उपर अगर ज़ादा load हम लोग apply कर देते हैं तो यह member का shape कुछ इस type से हो जाता है इस चीज को हमने बोला है कि अब buckling मतलब कि चो ties से ties हमारे buckling को भी prevent करता है तो दो main reason मैंने आपको बता हैं दोस्तों और मेरे ख्याल से दोनो main reason आपको clear हो गये होंगे किसको provide कराने के लिए ties को provide कराने के लिए तो अब अगर इसके अंदर ही हम फिर से बात करे conclude कर देता हूं में कि मैंने आपको क्या-क्या बता है मैंने आपको बता है कि दो reason जो है वो क्या है पहला reason है कि जिससे कि हम हमारे longitudinal bars को proper position में रख सके पहला reason है ties provide कराने का और दूसरा reason है कि जो highly stressed longitudinal bar से जो vertical bar से वो highly stressed होती है उसके उपर compressive load आता है किसकी वज़े से concrete के उपर जो column होता है column के अंदर compressive load आता है that is compression member होता है तो जो हमारी longitudinal bar से ये भी highly stressed होती है तो उनको buckle होने से रोकने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं दोस्तो हम batize का use करते हैं मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि आकिर में क्या कि आकिर में यह हमारा किस तरह से buckling को रोक सकता है माल लो यह एक बार थी तो यह इस पर load लगाया हमने कोई P load अगर लगाया तो यह आसानी से बकल हो जाएगी लेकिन यहाँ पर दो road अगर रहेगी और दोनों को मैं एक दूसरे से किसी मदस से इसको tie कर देता हूँ तो अबर same load आ रहा है P load तो यह थोड़े ओडिफिकल्टी से यहाँ पर क्या होगी बकल होगी कम बकल होगी ऐसे ही अगर मैं यहाँ पर चार road को एक दूसरे से connect कर देता हूँ टाइस की मदस से तो load इस पर बले भी आ रहा है लेकिन अब यह बकल नहीं होगी मेरी ख्याल से बहुत अच्छे तरह से मैं आपको यह clear किया है कि टाइस को हम लोग column में क्यों provide करते हैं I hope यह video आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो ऐसे ही content के लिए हमाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों क्षाथ भी share करें thank you